विचार करिये पहले हम सुक्ष्म करमींद्रियों के अगर बात करें तो मेरे पास एक शक्तिशाली मन है और मन को तो हम बता चुके हैं आप समझते हैं मन तो जिनी है राजा की सारी प्रॉबलम पतम कर सकता है तो हमारी तो मेरे पास शक्तिशाली मन है मन रूपी धन मेरे पास है शुक्रिया मेरे प्यारे शिव भाबा आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे एक शक्तिशाली मन दिया है अभ्यास करिये थोड़ा मेरे पास डिवाइन इंटलेक्ट है होली हंस बुद्धी है जो ज्ञान मूती ही चुक्ति है जो व्यर्थ छोड समर्थ को धारन करती है मेरे प्यारे शिव पर्मादमा आपका कोटी कोटी शुक्रिया आपने मुझे दिव्य बुद्धी दी है संस्कारों के बारे में विचार करें मेरे रोयल संसकार सुक्षांती सम्रुद्धी संपन्न संसकार संसकार रूपी दन मेरे पास है इस आत्मा के पास संसकार नहीं उसके पास कुछ नहीं शेवाबा आपका बहुत बहुत शुक्रिया आईए अभी स्थूल करमेंद्रियों की चिंतन करते हैं आंखे आंखों पर पट्टी वांद लीजिए और देखिए दुनिया कैसी दिखाई देती है सुचे एक मिनट आँखे बंद है तो सब काला काला दिख रहा है आँखे ना हूँ तो पता चले कि आँखों की कीमत क्या है कोई हम से कहे कि मैं आपको एक करोड रुपे देता हूँ अपनी आखे मुझे दे दीजिए खम देंगे आँखों की कीमत आँखे छोड़िये कोई आप से बोले एक अंगली काटके दे दीजिए करोड रुपे दे दूँगा नहीं देंगे देखिए कीमत इस शरीर की कीमत भी बहुत है हम में से अधिकतर 99% से भी ज़ादा सर से पाउं तक सभी स्थूल करमेंद्रियों से परपूर है सब के दो पाउं, दो हाथ, दो आखे, दो कान सब को हैं कोई कोई ऐसा होगा जिसको नहीं होगे, यानि जिने हम कहते हैं तब देख लीजिए हमारे पास स्थूल करमेंद्रियों के रूप में धन बहुत है बट इनको हम शुक्रिया करते हैं कभी शुक्रिया करना माना कंप्लेन को बहुत दूर उठाके फैक देना शुक्रिया करना माना अपने मन को कृतंगता से भरना संपन्यता से भरना अपने मन को ये बताना कि मेरे मन देख तेरे पास कितना कुछ है और मन तो खुश हो जाता है मन ये महसूस करता है हाँ मेरे पास सब कुश है वाँ वाँ मुझे याद आता है छोटा सा उधारन समझ लीजिए इसको एक बार एक शिश दौडता हुआ अपने गुरुजी के पास आया और बोला गुरुजी गुरुजी सारे घोड़े मैंने बांग दिये है लेकिन एक घोड़ा खुला हुआ है तो गुरुजी ने बोला क्यों बच्चे शिश ने कहा गुरुजी एक रस्सा कम है तो गुरुजी ने कहा बिटा घोड़े के पास जाओ उसकी गर्दन के चारों तरफ ऐसे हाथ घुमाओ जैसे मानो आप उससे रस्सा बांध रहे हो फिर ऐसे हाथ करके उसके आगे-ागे चलो उसको ये लगेगा कि आप रस्सा पकड़के चल रहे हो वो आपके पीछे-पीछे आएगा फिर एक खूंटे को ऐसे बांधने की एक्टिंग करना जैसे आप सचमुचों से बांध रहे हो वो बंध चाहेगा अब शिश्य को बात समझ में नहीं आई गुरू जी क्या कह रहे हैं ऐसे कैसे हो जाएगा लेकिन गुरू जी कह रहे हैं तो बात तो माननी होगी गया सेम ऐसे ही किया और घोड़ा अराम से खड़ा हो गया दोड़ा दोड़ा आया गुरू जी घोड़ा तो अराम से खड़ा है तो गुरू जी मुस्कुरा है अगले दिन जब घोड़े चरने के लिए छोड़े गए तो सभी घोड़ों को खोल दिया गया, सभी घोड़े भागे लेकिन वो घोड़ा वहीं खड़ा है और आवाजे दे रहा है बोला गुरुजी वो घोड़ा तो आई नहीं रहा है तो गुरुजी ने कहा बेटा पहले उसका रस्सा तो खोल, रस्सा खोल उसके मन का एक रस्सा हमने अपने मन को बांगाए कि मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास ये नहीं है और सब कुछ होते हुए भी मन अभी भी यही कहता रहता है कि मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास ये नहीं है इश्वर या ज्ञान भी ले लिया फिर भी हम में से कुछ एक आत्मा ये complaint करती है कि बाबा मेरे पास ये निए है बाबा ये निए बाबा ये दे दो मेरे पास ये नहीं है लेकिन एक शब्द बड़ा प्यारा यूज होता है न्यामते गिनना उन्हें गिन कर देखो कि मेरे पास कितना कुछ है हम में से अधिक तर के पास 95% चीजे हैं केवल 5% नहीं है लेकिन चिंतन उन 5% का ही करते हैं जो नहीं है और फिर मन को क्या कमाण जाती है कि मेरे पास तो कुछ नहीं है जैसे संपन्टा संपन्नता को आकर्शित करती है वैसे ही एक गरीब मन यानि मन की गरीबी को आकर्शित करती है एक टी शिर्ट आपके कोने में पिछले दस दिन से पड़ी है जिसे आपने हजार रुपे का खरीदा था पिछले बीश दिन से हजार रुपे कोने में पड़े हुए है एंड हमने उसकी तरफ देखा भी नहीं है हमें उन हजार रुपों की कदर नहीं है लेकिन हम कंप्लेन करने में विजी है कि मेरे पास ये नहीं है टी शर्ट पड़ी है माना हजार रुपे कोने में पड़े है हमें उसकी कद्र नहीं है और जिस चीज की हम वैल्यू नहीं करते वो हमसे रूट जाती है वो हमसे कहीं दूर चली जाती है